बाई बाई गाड़ी चली गई हलो दोस्तों स्वागत करता हूँ मैं आप सब का एक नए वीडियो में और आज थोड़ा मैं दुखी हूँ क्योंकि आपको कुझे था कि मैंने बताया है कि कार का दो दो बार एक्सिदेंट हो गया था तो मुझे भी अब ये कार उतनी चलाने मज़ा नहीं आ रहे थी और थोड़ा एक मन में भी आ जाता है तो मुझे रगा कि अब ये कार को निकाल देना चाहिए तो आज हम स्विफ्ट में आकरी ड्राइब कर रहे हैं और जैसे हम घर पहुंचेंगे वहां को याया हुआ है कार को लेने के लिए तो आज ये कार चली जाएगी और स्विफ्ट हमारा साथ नहीं रहेगी अब तो ये है हमारा स्विफ्ट के साथ आकरी सफर मैंने सुचा अपनी फैमिली को बता दिया जाए कि स्विफ्ट अब नहीं रहने वाली है और इसी के साथ मैं आप सब से कुछ पूछना चाहता हूँ कि अब आप लोग मुझे बताइए कि मुझे कौन सी कार लेनी चाहिए और नहीं लेनी चाहिए कि पुरानी लेना चाहिए क्योंकि जैसा कि आपको पता ही है दो-चार साल बात साव इलेक्ट्रिक जादातर कार आने वाली हैं तो मुझे पेट्रोल डीजल ये सेंगी पर जाना चाहिए नहीं गाड़ी में या फिर कोई सेकेंड कार फिलाल के लिए लेके तिन-चार साल वेट करना चाहिए अब लोग मुझे बताइए मैं आप लोग का वेट कर रहा हूं बहुत ही बेसबरी से वेट कर रहा हूं जब तक आप लोग नहीं बताएंगे में पास कार नहीं होने वाली है बीना कार के ही मैं चलूंगा और तो इसी के साथ मैं चाहूंगा कि आप लोग अच्छी से अच्छी कार मुझे सेज़स्ट करिए बजट क्या है आपका तब लोग बटाएंगे मुझे बजट और बजट बता दूंगे ज्यादा बजट नहीं रखना है मेरा ज्यादा हो सकता है कि मैं ब्रेजा एलेकसाई तक जा सकता हूं उस रेंज तक उसके उपर नहीं जाओंगा मैं तो उस हिसाब से मुझे आप आप लोगों को दिखाएंगे लास्ट एक सैट स्माइल सैट फेस जो भी होगा और फिलाल तो यहीं है घर चलते हैं जो आया है वेट कर रहा है गाड़ी दे देते हैं पिर देखते हैं आगे बात करते हैं आपसे ठीक है अब यह अब यह बाया गाड़ी है रोड पर निकलेगी तुकती रहती है अब यह आगे ठुकी थी पीपी यह क्या यह सब ठुका था बात कर्वन कोगा। बाई बाई गाड़ी चली गई चली गई